22 जुलाई से शुरू होने वाली कांवड़ यात्रा के दौरान अब सभी दुकान मालिकों का अपना नाम और मोबाइल नंबर लिखना होगा। CM Yogi aaditya nath के इस निर्देश के बाद हर जिले में प्रशासन इसे अमल में लाने में जुट गई है। खासकर संवेदनशील जिलों में जैसे मुजफ्फरपुर, सहारनपुर और शामली में प्रशासन अधिक मुस्तैद है। डीआईजी अजय साहनी ने कांवड़ यात्रा के मार्ग की सभी दुकानों पर मालिक का नाम और मोबाइल नंबर लिखने का आदेश दिया। इसका सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और शामली के दुकानदारों ने पालन भी शुरू कर दिया। बता दें कि पुलिस ने कांवड़ रूट पर पड़ने वाले सभी दुकानदारों को निर्देश दिया था कि वो अपने अपने दुकानों के प्रोपराइटर या काम करने वालों का नाम जरूर लिखें, जिससे कांवड़ियों में किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन न हो। राजनीतिक और सामाजिक संगठनों ने योगी के इस आदेश को समाज में नफरत फैलाने वाला बताया। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि भाजपा सामाजिक सद्भाव की दुश्मन है, भाईचारा बिगाड़ने का बहाना ढूंढती रहती है। वहीं बसपा सुप्रीमो मायावती ने भी इस मुद्दे पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि यात्रा मार्ग के दुकानदारों का नाम लिखने का फरमान गलत है, जनहित में प्रदेश सरकार को इसे तुरंत वापस लेना चाहिए। वहीं अब भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी और Maulana Sufiyan Nizami Islamic Centre of India के प्रवक्ता का भी बयान सामने आया है, चलिए उसे भी सुनवाते हैं।
देखिए, मुजफ्फरनगर से जो खबर आई है वो मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान की तहजीब और हिंदुस्तान की सकाफ़त के ख़िलाफ़ है। हमारा मुल्क गंगा जमुनी तहजीब का गहवारा रहा है। हम अपने त्योहारों में, चाहे हम रोज़ा रखते हों या ईद मनाते हों या हमारे हिंदू भाई होली और दिवाली मनाते हों, वो जब अपने त्योहारों की ख़रीदारी करते हैं या हम रोज़े के लिए जब सामान ख़रीदते हैं तो हम ये नहीं देखते हैं कि सामने वाले का मज़हब क्या है, सामने वाले का धर्म क्या है। इसलिए कि इस मुल्क की तहजीब, इस मुल्क की सकाफ़त ये नहीं रही है कि कोई भी सामान ख़रीदते वक्त हम अपने धार्मिक कार्यक्रमों में सामने वाले का मज़हब या सामने वालों का धर्म देखें। जब जुलूस निकाले जाते हैं, चाहे वो मुसलमानों का जुलूस हो, तो हम देखते हैं कि हिंदू भाई हमारे शाना बशाना हमारे साथ होते हैं। जब हम, जब वो जुलूस निकालते हैं, हमारे हिंदू भाई जुलूस निकालते हैं, तो मुसलमान उनके शाना बशाना होकर उनके जुलूस के साथ होता है। इसलिए इस मुल्क के अंदर हमेशा से एक दूसरे का साथ, एक दूसरे के मजहबी मामलात में उनका ताउन।